ओम नमः शिवाय। जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल vrat tyohar kathayen। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। आप सभी शिव भक्तों का सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है श्रावण मास महात्म्य की इन कथाओं में। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपके साथ श्रावण मास महात्म्य का 21वां अध्याय सुनाने जा रही हूं। इस अध्याय में वेदोत्सर्जन और उपाकर्म जिसे कहते हैं उसके बारे में संपूर्णता से सभी जानकारियां बतलाई गई है, समझाई गई है। तो सभी शिव भक्त प्रेम पूर्वक भगवान भोलेनाथ के नाम को स्मरण करते हुए, उनके नाम का जयकारा लगाते हुए इस कथा का श्रवण करें। हर हर महादेव। सनत कुमार ने कहा, प्रभु दया करके आप मुझे पूर्णमासी की विधि बतलाइए। हे दयानिधे, महात्म्य सुनने से श्रोताओं को और सुनने की इच्छा तीव्र हो जाती है। भगवान सदाशिव बोले, हे सनत कुमार, श्रावण शुक्ल पूर्णिमा के दिन वेदोत्सर्जन उपाकर्म होता है या पौष मास की पूर्णिमा तिथि उत्सर्जन की बतलाई गई है। उत्सर्जन में पौष मास की प्रतिपदा तिथि या रोहिणी नक्षत्र बतलाया गया है। दूसरा समय अपनी अपनी शाखा के अनुसार उत्सर्जन तथा उपाकर्म दोनों एक ही समय करने उत्तम कहे गए हैं। अतः श्रावण मास पूर्णिमा के दिन उत्सर्जन अभिष्ट है तथा बृहत् शाखार्थी उपाकर्म में श्रवण नक्षत्र हो, उसी दिन ऋग्वेदियों का उपाकर्म होता है। यजुर्वेदियों का उपाकर्म पूर्णिमा में तथा सामवेदियों का हस्त नक्षत्र में होता है। उपाकर्म गुरु और शुक्रास्त नक्षत्र में आनंद से करना चाहिए। गुरु तथा शुक्रास्त में पहले उपाकर्म का शुभारंभ न करना चाहिए, यह शास्त्रों का मत है। ग्रहण तथा संक्रांति आदि योग दुष्ट समय आ जाने पर दूसरे समय में करना चाहिए। हस्त नक्षत्र युक्त पंचमी या भाद्रपद पूर्णिमा के दिन अपने अपने गृह सूत्र के अनुसार उत्सर्जन उपाकर्म करना चाहिए। मलमास आ जाने पर शुद्ध पक्ष में करना चाहिए या दोनों उत्सर्जन उपाकर्म नित्य है। इनको प्रतिवर्ष या दोनों उत्सर्जन उपाकर्म नित्य करनी चाहिए। उपाकर्म की समाप्ति होने पर द्विजातियों के समक्ष उसी सभा में श्रेष्ठ सभादीप समर्पण करना चाहिए। उसे आचार्य या अन्य ब्राह्मण को दे देना चाहिए। पहले सोने, चांदी या तांबे के पात्र में एक सेर गेहूं रखें। उसके ऊपर गेहूं के आटे का दिया बनाकर घी या तेल में भिगोकर तीन बत्तियां रखकर जलाना चाहिए। फिर पान दक्षिणा सहित ब्राह्मण को दे देना चाहिए। ब्राह्मण का पूजन कर यह मंत्र पढ़ें। यह श्रेष्ठ सभादीप दक्षिणा तथा पान सहित देव देवार्थ के लिए दे रहा हूँ।
इस सभादीप के देने से मेरे सभी मनोरथ पूरे हो जाएं तथा पुत्र पौत्री।
हे सनत कुमार, मैंने यह सभादीप का उत्तम महात्म्य कहा है। उसी रात को श्रावणी कर्म करना चाहिए, उसी के समीप सर्प बलि करना चाहिए। दोनों कार्य अपने अपने गृह सूत्रों को देखकर करने चाहिए। इस तिथि में भगवान हयग्रीव का अवतार हुआ है। उस दिन हयग्रीव जयंती महोत्सव करना चाहिए। हयग्रीव उपासक के लिए यह उत्तम है। श्रावण मास पूर्णिमा के दिन श्रवण नक्षत्र में भगवान हयग्रीव ने सिंधु तथा विस्तस्ता नदी के तट पर जन्म लिया था। उस समय संपूर्ण पाप तापों को हरने वाला सामदेव गाया गया था। अतः उस संगम में स्नान करने से सब कामों में सिद्धि की प्राप्ति होती है। वहीं पर शांग धनुष तथा चक्र गदाधारी भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। वहां सामवेद को सुनना चाहिए और सामवेद की पूजा करनी चाहिए। वहां सगे संबंधियों के साथ क्रीड़ा तथा भोजन करना चाहिए। वहीं पर नारियों को पति प्रातार्थ जल क्रीड़ा करनी चाहिए। अपने अपने देश तथा घर में भी महोत्सव करना चाहिए। हयग्रीव का अर्चन करना चाहिए, मंत्र जप को सुनना चाहिए। शुरू में प्रणव योजन करना चाहिए, उसके बाद भगवते तथा धर्माय कहकर चतुर्थ अंतर आत्मविशोधन शब्द की योजना करनी चाहिए। फिर अंत में नमः शब्द कहना चाहिए। यह 18 अक्षरों का मंत्र सब सिद्धियों को प्रदान करने वाला तथा वश्य, मोहन आदि 6 प्रयोगों का एक ही साधक मंत्र है। इसका पुरश्चरण अक्षर संख्या के अनुसार 18 लाख या 18,000 है, पर कलयुग में चौगुना करना चाहिए। यूं करने से भगवान हयग्रीव प्रसन्न हो सभी मनोकामना पूर्ण कर देते हैं। इसी पूर्णिमा के दिन रक्षाबंधन होता है। यह सब रोगों तथा अशुभों का नाश करने वाला है। हे वत्स, इसके संबंध में मैं तुमको प्राचीन इतिहास बतलाता हूँ। पहले इंद्राणी ने जय सिद्ध्यर्थ इंद्र के लिए इसे किया था। हे महामुने, पहले 12 वर्ष देव तथा असुर युद्ध हुआ। इंद्राणी ने उस समय सुरेश्वर को थका देखकर कहा कि हे देव, आज चतुर्दशी है, कल सुबह मैं श्रेष्ठ रक्षाबंधन करूंगी, जिसे करने मात्र से आप अजय होंगे। इस तरह कहकर इंद्राणी ने पूर्णिमा के दिन मंगलादि कर हर्ष देने वाली रक्षा इंद्र के दाएं हाथ में बांध दी। इंद्र ने रक्षा बंधवाकर ब्राह्मणों के साथ स्वस्ति वाचन किया और उसके बाद दानव सेना पर चढ़ाई कर दी और देखते ही देखते उन पर विजय प्राप्त कर ली। हे तात, मैंने तुमको रक्षा का प्रभाव बतलाया है। यह जय, सुख, पुत्र, आरोग्य तथा धन को देने वाली है। श्री सनत कुमार ने पूछा, प्रभु, किस विधान से, किस तिथि में तथा किस समय रक्षाबंधन करना चाहिए, यह सब कुछ आप मुझे बतलाइए। आप तो विचित्र कथा सुनाते जा रहे हैं, लेकिन मेरे इन नाना अर्थों से युक्त कथाओं को सुनकर तृप्ति नहीं होती। भगवान श्री सदाशिव बोले, हे सनत कुमार, श्रावण मास की पूर्णिमा के दिन मनुष्य को प्रातःकाल श्रुति स्मृति विधान द्वारा स्नान करना चाहिए। संध्या जप आदि करके पितर देवता और ऋषि तर्पण करना चाहिए। सोने के पात्र की सुरक्षा बनवाकर उसको सोने के सूत्र से बांधकर मोती आदि द्वारा विभूषित स्वच्छ रेशम से बने विचित्र ग्रंथि युक्त पत्र गुच्छों से शोभित सरसों चावलों को अंदर गर्भ में रखकर उसे आकर्षक बनाना चाहिए। वहां पहले कलश रखकर उसके ऊपर पूर्ण पात्र में रक्षा रखनी चाहिए। अपने सुंदर आसन पर सगे संबंधियों सहित बैठकर नाच गाना आदि कौतुक मंगल करना चाहिए। यह मंत्र पढ़ें, एन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वा बंधनामि रक्षे माचला माचला। महाबली दानवेंद्र राजा बलि को जिस बंधन से बांध दिया था उसी बंधन से आपको बांधता हूँ। हे रक्षे, आप कभी मत चलना, मत चलना। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र तथा अन्य मानवों को भी पहले ब्राह्मणों की पूजा करके रक्षाबंधन करना चाहिए। इस विधान से जो रक्षाबंधन करता है वह सब दोषों से दूर हो वर्ष भर मौज बहार करता है। विधान विज्ञ मनुष्य को इस विमल श्रावण मास में रक्षाबंधन करता है वह पुत्र पौत्र तथा सगे संबंधियों के साथ पूरे वर्ष तक आनंद करता है। लेकिन याद रहे कि रक्षाबंधन कार्य भद्रा में न करना चाहिए। भद्रा में इस पवित्र व्रत को करने वाले मनुष्यों को विपरीत फल प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से श्रावण मास में किए जाने वाले सभी कर्मों को, रक्षाबंधन को यहाँ पर विस्तार से श्री सनत कुमार जी को स्वयं भगवान श्री शिव ने बतलाया है। तो इसी प्रकार ये श्रावण मास महात्म्य का 21वां अध्याय यहाँ पर संपन्न होता है। श्री शिव चालीसा का श्रवण करें।
जय गणेश गिरजासवन मंगल मूल सुजान, कहत अयोध्या दास तुम देहु अभय वरदान। जय गिरिजापति दीन दयाला, सदा करत संतन प्रतिपाला। भाल चंद्रमा सोहत नीके, कानन कुंडल नाग फनी के। अंग गौर शिर गंग बहाए, मुंड माल तन छार लगाए। वस्त्र खाल बाघंबर सोहे, छवि को देख नाग मन मोहे। मैना मातु की हवे दुलारी, वाम अंग सोहत छवि न्यारी। कर त्रिशूल सोहत छवि भारी, करत सदा शत्रुन छयकारी। नंदी गणेश सोए तह कैसे, सागर मध्य कमल है जैसे। कार्तिक श्याम और गणराऊ, या छवि को कही जात न काऊ। देवन जब ही जाय पुकारा, तब ही दुख प्रभु आप निवारा। किया उपद्रव तारक भारी, देवन सब मिल तुम ही जुआरी। तुरत षडानन आप पठायो, लव निमेष महामार गिरायो। आप जलंधर असुर संहारा, सुयश तुम्हार विदित संसारा। त्रिपुरासुर सन युद्ध मचाई, सब ही कृपा कर लीन बचाई। किया तप ही भागीरथ भारी, पूर प्रतिज्ञा तासु पुरारी। दान मह तुम सबको नाई, सेवक स्तुति करत सदा ही। वेद नाम महिमा तब गाई, अकथ अनादि भेद नहीं पाई। प्रकट उदधि मंथन में ज्वाला, जरत सुरासुर भय विहाला।
कीन्ही दया तह करी सहाई, नीलकंठ तब नाम कहाई। पूजन रामचंद्र जब कीन्हा, जीत के लंक विभीषण दीन्हा। सहस कमल में हो रहे धारी, कीन्ह परीक्षा तब ही पुरारी। एक कमल प्रभु राखे जोई, कमल नयन पूजन चह सोई। कठिन भक्ति देखी प्रभु शंकर, भय प्रसन्न दिए एक शत वर। जय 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 अनंत अविनाशी, करत कृपा सबके घटवासी। दुष्ट सकल नित मोहि सतावे, भ्रमत रहो मोहि चैन न आवे। त्राहि त्राहि मैं नाथ पुकारो, यही अवसर मोहि आन उबारो। ले त्रिशूल शत्रुन को मारो, संकट से मोहि आन उबारो। माता पिता भ्राता सब कोई, संकट में पूछत नहीं कोई। स्वामी एक है आस तुम्हारी, आए हरहु मम संकट भारी। धन निर्धन को देत सदा ही, जो कोई जांचे सो फल पाही। स्तुति के ही विधि करें तुम्हारी, क्षमहु नाथ अब चूक हमारी। शंकर हो संकट के नाशन, मंगल कारण विघ्न विनाशन। योगी यति मुनि ध्यान लगावे, शारद नारद शीश नमावे। नमो नमो जय नमः शिवाय, सुर ब्रह्मादिक पार न पाए। जो यह पाठ करे मन लाई, तापर होत है शंभु सहाई। रिनिया जो कोई हो अधिकारी, पाठ करे सो पावन हारी। पुत्रहीन इच्छा कर जोई, निश्चय शिव प्रसाद तेहि होई। पंडित त्रयोदशी को लावे, ध्यान पूर्वक होम करावे। त्रयोदशी व्रत करे हमेशा, ताके तन नहीं रहे कलेशा। धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे, शंकर सम्मुख पाठ सुनावे। जन्म जन्म के पाप नसावे, अंत धाम शिवपुर में पावे। कहे अयोध्या दास आस तुम्हारी, जाने सकल दुख हरहु हमारी। दोहा। नित्य नेम कर प्रातः ही पाठ करो चालीस, तुम मेरी मनोकामना पूर्ण करो जगदीश। मगसर छठी हेमंत ऋतु संवत चौसठ जान, स्तुति चालीसा सी वही पूर्ण कीन कल्याण। तो आज के इस युग में शिव चालीसा का पाठ हर व्यक्ति को जरूर अपने जीवन में हर प्रकार की सुख सुविधाओं के लिए करना चाहिए। आरती श्री त्रिगुण शिव जी की। ओम जय शिव ओमकारा, स्वामी जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा। एकानन चतुरानन पंचानन राजय, हंसासन गरुड़ासन वृषवाहन साजै। ओम जय शिव ओमकारा। दो भुज चार चतुर्भुज दस भुज अति सोहे। त्रिगुण रूप निरखते त्रिभुवन जन मोहे। ओम जय शिव ओमकारा। अक्षमाला वनमाला मुंडमाला धारी। चंदन मृग मद सोहे भाले शशिधारी। ओम जय शिव ओमकारा। श्वेतांबर पीतांबर बाघांबर अंगे। सनकादिक गरुणादिक भूतादिक संगे। ओम जय शिव ओमकारा। कर के मध्य कमंडल चक्र त्रिशूलधारी। सुखकारी दुखहारी जगपालनकारी। ओम जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव जानत अविवेका। प्रणवाक्षर में शोभित ये तीनों एका। ओम जय शिव ओमकारा। श्री त्रिगुण स्वामी जी की आरती जो कोई नर गावे। कहत शिवानंद स्वामी सुख संपत्ति सब पावे। ओम जय शिव ओमकारा। ओम जय शिव ओमकारा।
भगवान श्री शिव की आरती के साथ इस कथा का यहीं पर समापन होता है। आगे की कथाओं के लिए चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपको हर रोज़ इसी प्रकार महात्म्य की कथाओं के साथ साथ सभी व्रत त्योहारों की संपूर्णता से सभी जानकारियाँ, व्रत के विधान, तिथि, किस दिन व्रत रखना चाहिए, उस व्रत की पूजा का विधान क्या है, क्या नियम है और उस दिन क्या कर्म है जो हमें करनी चाहिए, सब कुछ बतलाया जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हर हर महादेव।